बाला जी मैं क्या गरूँ, मैं कैसे लह जाओंगी, इसको मैं कैसे गर पहने मूँ देखाओंगी बाला जी, पर मेरी बाला जी नहीं करूँ, यह कहानी सची घटना पर आधारित है, जब बागेश्वर के बाबा ने बेसरा मा की मरी बच्ची को जिन्दा किया, जो कि कुछ ही अगर आपने बागेश्वर धाम के बारे में यह नहीं जाना तो क्या जाना, मा और बेटी की सची घटना जानने के लिए वीडियो को अंध तक जरूर देखें, और वीडियो को लाइक करके कॉमेंट में जय बागेश्वर धाम लिखना ना भूले, दोस्तों मध्यप्रदे तो मा और बेटी बाबा धीरेंद्र शास्त्री से मिलने के लिए निकल जाती है, और वे सही सलामत बागेश्वर धाम पहुँच जाती है, और सभी को पता है कि बाबा बागेश्वर धीरेंद्र शास्त्री के दर्शन के लिए लाखों की भीड लाइन में लगी होती है, और वे दोनों भी लाइन में लग जाते हैं और आपको यह भी पता होगा कि जब बाबा धिरेंद्र शास्त्री प्रवचन सुनाते हैं तो सभी लोग आस्था में लीन हो जाते हैं और ऐसा ही कुछ मा के साथ हुआ मा ने अपने हाथों से बच्ची का हाथ पकरा था लेकिन कभी अचानक से बच्ची का हाथ मा के हाथ से छूट जाता है और वे दोनों अलग-अलग बिछर जाते हैं और इधर बच्ची जमीन पर गिर जाती है जिसके उपर से लाखों की भीर बच्ची को रोंगते हुए आगे बढ़ती है, बहुत देर के बाद भी उस बच्ची के ऊपर किसी का ध्यान नहीं जाता है, तब तक बच्ची बुरी तरह से धायल और खून से लत्पत और बेहोश हो जाती है, मानो बच्ची अधमरी हो चुकी थी, कभी दो लोगों की नजर उस बच्ची पर पढ़ती है, तो बच्ची बागेश्वर धाम के संस्था के लोगों के द्वारा यह बाद बाबा तक पहुँचाया जाता है, तो बाबा उसमा और बेटी को मंच में बुलाते हैं, और बच्ची को देखकर बाबा भी बुरी तरह से चिंतित को उठते हैं, पंडाल के नीचे सभी लोग एक ह कामना करते, बस बच्ची ठीक हो जाएं, और बाबा भी हार मानने वालों में से नहीं थे, कभी बाबा धिरेंद्र शास्त्री ने अपने आराध्य बागेश्वर बाला जी सरकार को ललकार कर कहा, हे बाला जी सरकार, आपने लाखों लोगों की जिन्दगी सवारी है, आज म बाद भी जिसको भी